एस्बीए एट्यम लूट का 24 गंटों में पर्दा पास वहीं 4 आरोपी गिर्पदार और दो फरार गगाडी में एट्यम लूट का पुलीस ने 24 गंटों में खुला सकर मास्टर माइंड साइच 4 आरोपी को गिर्पदार किया है उनसे एट्यम मशीन तोड़ कर निकाल अवे 5,35,900 रुपए भी बराम्त किये है वार्दात में पुलेरो केंपर को भी जब्द किया है लूट की वार्दात को इस्तानी यूग की मदद से अंजाम दिया गया गगाडी निवाशी नेमिचन पलिवाल 23 वर्षी, करवड के जुड निवाशी दिनेश 19 वर्षी, खेडापा के चांदरक निवाशी सोनारा मेगवाल 27 वर्षी और करवड के नेतरा निवाशी दनारा मेगवाल 28 वर्षी को गिर्पदार किया है वहीं जीतंदर नाम के दोनों आरोपी फरार चल रहे हैं पुलीस पत्चास किलोमेट तक सीशिटी फुटेज खंगालत वे आरोपी तक जा पहुंची कोटा के मावीर नगराल जेलू गगरी साका परबंदक जैसिंग राटोर ने रिपोर्ट दी इसमें बताया कि सनीवार देरा डाई बजे सूचना मिली की बदमास उनकी साका के एटियम मसीन उखाड कर ले गए वे अकाउंटेड मनोज के साथ पहुंचे और सीशिटी फुटेज दे गए इसमें राट डेट बजे सपेद बोलोर केमपर में तीन चार आदमी मुझ पर कपड़ा बांदे दिखे उन्होंने एटियम कक्स का ताला तोड़ कर दर्वाजा खोला और एटियम मसीन को बांद कर उखाडा और अपने साथ बाले सर की तरब ले गए मामला सामने आने के बाद में पुलीस ने टीम में घटित कर तलाश शुरू की चौकाने वाली बात है कि गैंग का मास्टर माइंड सोना राम था बाकी लूटे रहे उन से ही संपरक में दे या आपस में एक दूसरे को नहीं जानते थे सोना राम ने इस्तानिय के तोर पर नेमी चंद को गैंग में सामिल किया उसी ने पूरी रहकी कर लूट में सयोग किया मास्टर माइंड सोना राम पर चौरी के कई मामले दर्जे है वह या रोपी दिनेश पर कंटी लूट और चौरी के कई मामले दर्जे जबकि धन्नाराम और नेमी चंद के खिलाब पुलीस में कोई भी मामला दर्द नहीं है पुलीस ने बताया कि लूट के बाद लूटेरे पैंटरोल बरवाने पंप पर गए थे उनके वास से निकलने के बाद पुलीस भी CCTV फुटेज खंगालते उसी पैंटरोल पंप पर जा पहुंची जा उनको फुटेज में लूटेरो में से एक का चेहरा दिखाई दिया जिस पर पुलीस दे उस चेहरे को संदिक दो के चेहरे से पहचान करोई या पुलीस के लिए पहली लीड मिली उसी से पुलीस आरोप्य तक जा पहुंची और पूरे मावले का खुलासा कर दिया